सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण पाठ छ लिंग। इंग्लिश में आप लोगों ने पढ़ा होगा जेंडर। क्या पढ़ा है? जेंडर। जेंडर को ही हम हिंदी में लिंग कहते हैं। आइए देखते हैं। लड़का, लड़की, चाचा, चाची, भाई, बहन आदि शब्दों में आपने देखा कि प्रत्येक जोड़े का पहला शब्द पुरुष जाति तथा दूसरा शब्द स्त्री जाति का है। ऐसे ही शब्द लिंग कहलाते हैं। बच्चों, लिंग का मतलब होता है पहचान करना। क्या होता है? पहचान करना। किसी व्यक्ति, वस्तु यह जानने की कोशिश करना कि वह स्त्री है या पुरुष है। ठीक है, जैसे आपने देखा इसमें लड़का, लड़की, चाचा, चाची, भाई, बहन। देखिए इसमें लड़का, चाचा, भाई, ये तीनों शब्द क्या है? पुरुष जाति के हैं। लड़का पुरुष होता है ना, चाचा भी पुरुष होता है और भाई भी पुरुष होता है। जबकि देखिए लड़की, चाची, बहन, ये तीनों क्या है? स्त्री हैं। क्या है? स्त्री हैं। तो इन शब्दों को पढ़ने से हमें क्या पता चलता है कि पहले जो वर्ण लिखे हैं वह पुल्लिंग है और दूसरा जो वर्ण लिख, सब, सॉरी, शब्द लिखा हुआ है वह क्या है? स्त्रीलिंग है। यानी पहला शब्द जो लिखा है वह पुरुष जाति के हैं और दूसरा शब्द जो है वह स्त्री जाति का है। इनको ही हम लिंग कहते हैं। शब्द का वह रूप जिससे उसके पुरुष जाति या स्त्री जाति के होने का पता चले वह लिंग कहलाता है। ठीक है, हमने अभी बताया कि जिससे हमें यह पता चले कि वह स्त्री है या पुरुष है, यानी वह लड़की है या लड़का है, वह लिंग कहलाते हैं। परिभाषा देखिए, संज्ञा शब्दों के जिन रूपों से उनके पुरुष या स्त्री जाति के होने का पता चलता है उन्हें लिंग कहते हैं।
ठीक है? जिन शब्दों से हमें स्त्री और पुरुष जाति होने का पता चलता है, वह लिंग कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? लिंग कहलाते हैं। हमने बताया लिंग का मतलब होता है पहचान करना। कोई भी व्यक्ति हो या वस्तु हो, वह स्त्री है या पुरुष है, इस बात को जानना ही क्या कहलाता है? लिंग कहलाता है। अब आइए पढ़ते हैं लिंग के प्रकार। हिंदी भाषा में लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। ठीक है? पुल्लिंग यानी पुरुष जाति, स्त्री यानी औरत, लड़की, आप जो भी कह लीजिए। आइए पुल्लिंग किसे कहते हैं? जिन संज्ञा शब्दों से उनके पुरुष जाति के होने का पता चलता है, उन्हें पुल्लिंग कहते हैं। जिन शब्दों से हमें या जिन शब्दों को पढ़ने, बोलने, लिखने से हमें यह पता चले कि वह स्त्री है या पुरुष है, वह लिंग कहलाता है। लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। पुल्लिंग क्या होते हैं? जिन शब्दों को लिखने, पढ़ने, बोलने से हमें यह पता चले कि वह पुरुष जाति के हैं, वह पुल्लिंग कहलाते हैं। और जैसे लड़का, घोड़ा, बैल, दादा आदि। लड़का क्या है? पुल्लिंग है, यानी पुरुष जाति के हैं। घोड़ा पुरुष जाति का है, बैल पुरुष जाति का है, तो यह शब्द क्या कहलाएंगे? पुल्लिंग कहलाएंगे। अब आइए पढ़ते हैं स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग किसे कहते हैं? जिन संज्ञा शब्दों से उनके स्त्री जाति के होने का पता चलता है, उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे लड़की, घोड़ी, गाय, दादी आदि। ठीक है, जैसे हम पुल्लिंग को पहचानते हैं, यानी पुरुष जाति को पहचानते हैं, वैसे ही हम स्त्री जाति को भी पहचानते हैं। जिन शब्दों को लिखने, पढ़ने, बोलने से हमें यह पता चले कि वह स्त्री जाति के हैं, क्या कहलाते हैं? स्त्रीलिंग कहलाते हैं। जैसे लड़की, घोड़ी, गाय, बकरी, औरत, ये सब शब्द क्या कहलाएंगे? स्त्रीलिंग कहलाएंगे। ठीक है।
आइए हम कुछ शब्द स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के देख लेते हैं। दादा, दादी, भाई, बहन, बकरा, बकरी, मोर, मोरनी, घोड़ा, घोड़ी, दूल्हा, दुल्हन, मुर्गा, मुर्गी, ऊँट, ऊँटनी, आदमी, औरत। पिता, माता, नाना, नानी, लड़का, लड़की, चाचा, चाची, शेर, शेरनी, नायक, नायिका, युवक, युवती, नाग, नागिन, कुत्ता, कुतिया। ठीक है, ये आपके कुछ शब्द हैं। देवता, देवी, बेटा, बेटी, हाथी, हथिनी, छात्र, छात्रा, ससुर, सास। बंदर, बंदरिया, नर, नारी, मामा, मामी, गायक, गायिका, बछड़ा, बछिया। ठीक है, ये कुछ शब्द हैं जो स्त्रीलिंग में हैं और कुछ पुल्लिंग में हैं। ठीक है, आइए हम लिंग एक बार फिर से समझ लेते हैं। लिंग का मतलब होता है पहचान करना। जिन शब्दों से हमें यह पता चले कि वह स्त्री है या पुरुष, उसे लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। स्त्रीलिंग जो शब्द स्त्री या संपूर्ण स्त्री जाति का बोध कराते हैं वह स्त्रीलिंग कहलाते हैं, और पुल्लिंग जो संपूर्ण पुरुष जाति का बोध कराते हैं वह पुल्लिंग कहलाते हैं। तो बच्चों, सबको समझ में आ गया कि लिंग किसे कहते हैं और वह कितने प्रकार के होते हैं।